तो हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने वीवो के Y35 mobile में app lock kaise kar सकते हो। यहाँ पर दोस्तों app lock करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर अपने वीवो मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर सिक्योरिटी का। तो सिंपली फिर आपने क्या करना है, यहाँ पर सिक्योरिटी में चले जाना है। सिक्योरिटी में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको जाना है प्राइवेसी एंड ऐप इनक्रप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको अपना यहाँ पर fingerprint या पासवर्ड वगैरह बना लेना है, जो अगर आपने यहाँ पर नहीं बना रखा तो पहली बार जब आप यहाँ पर आओगे तो आपको यहाँ पर एक पासवर्ड ज़रूर बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो पासवर्ड बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप इनक्रप्शन का, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों जितने भी मोबाइल में आपके ऐप हैं वो सभी के सभी आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो अभी दोस्तों जिनमें, अ, इनमें से कोई भी आप लॉक करना चाहते हो तो उनको आप ऑन कर सकते हो यहाँ पर। जैसे मैंने इनको ऑन कर लिया, ठीक है। ऑन करने के बाद क्या करना है आपको, यहाँ पर ये जो app lock है ऑटोमेटिकली यहाँ पर app lock हो जाएंगे। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ एल्बम, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ये app lock लग चुका है इस पर, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप इसको, अ, बंद करना चाहते हो तो आप फिर से यहाँ पर प्राइवेसी में जाएंगे और यहाँ पर आप अपना fingerprint वगैरह डालेंगे और यहाँ पर डिसेबल प्राइवेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डालेंगे जो भी आपने बना रखा होगा। तो सिंपली फिर क्या होगा, आपका जो app lock है वो हट जाएगा। तो इस तरह से आप अपना app lock कर सकते हो किसी भी ऐप को vivo y35 mobile में।